Ezeepay Bijli Bill Bijli Bill किस तरह से भरना है और कितना कमीशन आपको मिलेगा लाइव प्रूफ के साथ इस वीडियो में बात करने वाले। जी हाँ दोस्तों, और एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आपको पता ही होगा Ezeepay में आपको कितना सर्विस आपको देखने को मिलता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे रिटेलर है जो कि सिर्फ AEPS तक ही सीमित रहता है और दूसरा सर्विस को यूज नहीं करता है, क्योंकि दूसरे सर्विस के बारे में उतना तो मालूम नहीं भी है और उसमें कितना कमीशन मिलता है। किसी को तो लगता है कि इसमें बहुत कम कमीशन मिलता है, उसको यूज ना करें। लेकिन अगर आप अभी तक बिजली बिल Ezeepay से नहीं भरे हैं तो हम इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ बताने वाले हैं कि कितना रुपए अगर भरते हैं तो कितना कमीशन आपको यहाँ पे प्राप्त होने वाला है। आपको इस वीडियो में लाइव हम आपको बिजली बिल भर के दिखाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं किस तरह से बिजली बिल भरा जाता है इस वीडियो में बने रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। जैसे कि अगर आप Ezeepay को ओपन करते हैं, यहाँ पे आपको बिजली बिल का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे हम आपको पहले दिखा देते हैं कि यहाँ पे मेरा बैलेंस कितना, चार हज़ार पाँच सौ इकसठ रुपये अभी यहाँ पे बैलेंस है और अट्ठानबे पैसे है। तो इसे भी आप नोट कर लीजिए। और उसके बाद नीचे हम आ जाते हैं, नीचे में यहाँ पे मिल जाता है बिजली बिल भरने के लिए इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी। तो इसमें सिंपली हम क्लिक कर देते हैं। सिंपली क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपसे डिस्ट्रीब्यूटर नेम मतलब पूछ रहा है कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं। हर राज्य का अलग अलग डिस्ट्रीब्यूटर मतलब बिजली बिल का विभाग रहता है। तो यहाँ पे हम बिहार से है तो नॉर्थ बिहार यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद सी ए नंबर यहाँ पे डाल देते हैं, जो कि आपको पता ही होगा। बिजली बिल अगर जो भी कस्टमर आता है तो उसके पास एक रिसीविंग रहता है, वहाँ पे उसका सी ए नंबर आता है। उसके बाद मोबाइल नंबर डाल देना। उसके बाद बिजली फेज में यहाँ पे क्लिक कर देते हैं डिटेल में। उसमें जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जिसके नाम से बिजली बिल है तो उसका पूरा डिटेल यहाँ पे शो कर देगा। यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको कंज्यूमर नेम यहाँ पे आ जाता है। उसके बाद बिल डेट यहाँ पे देख सकते हैं बाईस नवंबर। उसके बाद ड्यू डेट ग्यारह बारह दो हज़ार बाईस का यहाँ पे बिल अमाउंट तीन सौ सत्ताईस रुपये यहाँ पे शो कर रहा। और दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ कि नोट, कृपया उचित राशि भरे, यदि बिल राशि गलत है और बिल अस्वीकृत हो जाता है तो केवल ग्राहक और एजेंट ही जिम्मेदार होंगे। इसमें Ezeepay कोई जिम्मेदार नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको सही से डिटेल भरने के लिए पूछ रहा है, मांग रहा है, मतलब सही से आपको भरना होगा। अगर कुछ भी गड़बड़ होता है आप एजेंट या फिर ग्राहक जिम्मेदार होगा। और दोस्तों जैसे कि यहाँ पे पे कर दिए और पूरा डिटेल यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे पूरा डिटेल, यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी आ जाएगा, बिल नंबर आ जाएगा अब और अमाउंट यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे देख तीन सौ सत्ताईस रुपये अमाउंट और यहाँ पे तीन सौ बावन रुपये टोटल बिल अमाउंट, मतलब आप जो मतलब ग्राहक आया है उनसे आपको पच्चीस रुपये का फीस लेना है, तो वो हिसाब से तीन सौ बावन रुपये यहाँ पे टोटल आ गया, लेकिन आपके वॉलेट से तीन सौ सत्ताईस रुपये ही कटेगा। यहाँ पे चलिए इसे हम स्क्रीन शॉट लेके इसे डन कर देते हैं। उसके बाद हम अपने वॉलेट में आ जाते हैं और चेक करते हैं कि यहाँ पे कितना हम, चलिए यहाँ पे हिस्ट्री में चेक कर लेते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कि बिल पे हो चुका है तीन सौ सत्ताईस रुपये का यहाँ पे हमारे वॉलेट से कट चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं इसका कमीशन देखने को मिल रहा है कि जीरो पॉइंट पाँच, मतलब पचास पैसे यानी आठ आना का यहाँ पे आपको कमीशन मिला। तीन सौ सत्ताईस रुपये अगर बिजली बिल पे करते हैं तो आपको पचास रुपये पचास पैसे का यहाँ पर कमीशन मिलता है। तो यहाँ पे पचास पैसे कमीशन मिला और प्लस पच्चीस रुपये आपको कस्टमर से लेना है। और उसके बाद यहाँ पे चलिए हम फिर से चेक कर लेते हैं कि ये पे हुआ कि नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं अभी तक बिल यहाँ पे शो कर रहा है, लेकिन ये चौबीस से अड़तालीस घंटा या फिर बहत्तर घंटे के अंदर में ये अपडेट हो जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो पच्चीस रुपये कस्टमर से लेने के लिए बोला गया, तो क्या कस्टमर आपको पच्चीस रुपये देगा? तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए, क्योंकि हमारे हिसाब से है कि वो पच्चीस रुपये नहीं देगा, क्योंकि आजकल फ़ोन पे गूगल पे हर जगह से बिजली बिल पे हो, होने लगा है। और जो बिजली बिल देने के लिए आता वो भी वहाँ से पैसे कैश ले लेता और वो वहाँ से अपने अकाउंट से कटा देता है। तो यहाँ पे पच्चीस रुपये चार्ज क्यों देगा कोई कस्टमर? क्यों ना वो अपने फ़ोन पे या गूगल पे से ही पे कर देगा। अगर आप कस्टमर से पच्चीस रुपये नहीं लेते हैं तो आप तीन सौ सत्ताईस रुपये या तीन सौ चार सौ रुपये अगर पे करते हैं तो क्या पचास पैसे के चलते आप लगभग पाँच मिनट का टाइम को बर्बाद करेंगे? तो क्या इसमें आपका फ़ायदा होगा? तो आप नीचे कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं। और दोस्तों ये बिजली बिल में आपको जो पचास पैसे मिला इसको बढ़ाना चाहिए या फिर नहीं, इसके बारे में ज़रूर कमेंट करें। और इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि Ezeepay के भी पास जाए और इसमें कुछ कमीशन वो बढ़ाए, क्योंकि दोस्तों पचास पैसे में कुछ होने वाला नहीं है। तीन सौ सत्ताईस रुपये अगर पे करते तो कम से कम दो रुपये तो आना चाहिए। तो आपका क्या ख्याल है आप नीचे कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं। और दोस्तों ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस लाल कलर के बटन को दबा दीजिए और साथ में इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।